नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिरपरी दोस्तों पस्तेत हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महतोपून जानकारी को ले करके जिहां पपीते के पत्ते का जूस पीकर कई बिमारियों को आप दूर भगा सकते हैं आज का हमारा यहीं टॉपिक है आपने हमारी चैनल पर ही बहुत बार सुना होगा कि पपीता खाने के क्या क्या फायदे होते हैं लेकिन आज हम आपको पपीता के पत्ते खाने के या फिर उसका जूस पीने के फायदे बताने वाले हैं क्या आप जानते हैं कि पपीते के पत्ते कई और शद्य गुनों से भरे हुए होते हैं आ पपिते के पत्तों में विटामिन A, B, C, D और E, इसके साथ साथ कैल्शियम की मात्रा भी होती है इसमें, इन दुनों वो लोग जो अपनी सिहत के प्रती जागरित हैं, वे पपिते के पत्तों का इस्तेमाल करने लगे हैं, इसके प्रयोग से घातक रोग जैसे कैंसर, दिल की विमारी डेंगू, बलड शूगर तथा आतों में बसे पर जीवियों को नश्ट करने में सफलता मिलते हैं यह शरीर की रोग प्रतिरोधक शमता को भी बढ़ाता है पपीते की ताजी और छोटी पत्तियां शरीर से डेंगू के विशले जहर को निकालने में मदद करते हैं पपीते के स्वास्थेलाब आप पपीते की पत्तियों का जूस अन्य फलों के जूस के साथ मिलाकर रोगी को दे सकते हैं आए जानते हैं पपीते के पत्ते के किन किन रोगों को दूर करने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं और उसकी सेवन वीधि क्या होगे इसमें कैंसर रोधी गुन होते हैं जो कि इम्मुनिटी को बढ़ाने में मदद करते हैं और सर्वाइकल कैंसर, ब्रेश्ट कैंसर, अगनाशय, जिगर और फेफणों के कैंसर को होने से रोकते हैं इसके आलावा बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकते हैं ये पपीते की पत्तियों में 50 एक्ट करता है इन पत्तियों में सर्दी और जुकाम जैसे रोगों से लडने की शक्ति होती है इस सफुर में वाइट बलैडस और प्लेटलेट्स को बढ़ा देती है इन्ती मलेरिया गुन मँवजूद होते हैं पपीटे के पत्तों में यह मलेरिया झै का रर्म ते कर पाफिकाई- यह गिरते हुए प्लेटलेट को बढ़ाने, खून के ठके जमने तथा जिगर की शत्ति को रोकते हैं जो कि डेंगू वाइरस के कारण हो जाता है इसके अलावाई महावरी के दर्ध से छुटकारा दिलाता है दर्ध को दूर करने के लिए एक कारणा बनाईए जिसमें एक पपीते की पत्ती को इमली, नमक, एक गलास पानी के साथ मिक्स कीजिए फिर इसे उबालिए और जब कारणा बनकर ठंधा हो जाए तब इसे पी लीजिए इससे आपको आराम मिलेगा ब्लड प्लेट लेट्स बढ़ जाती है इससे, यह जड़ी बूटी खून में ब्लड प्लेट लेट्स बढ़ा देती है इसलिए पपीते के पत्ते के दो चम्मचरस को रोजाना कुछ दिनों तक पीना चाहिए मुहासो को दूर करने में भी बेहत कारगर साबित होती है अगर चेहरे पर मुहासे हैं तो सुखे पपीते की पत्तियां लेकर उसे थोड़े से पानी के साथ मिक्स करके पेश्ट बना लें फिर इस पेश्ट को चेहरे पर लगा कर सुखा लें फिर इसे पानी से धोलें इस तरह से आपके चेहरे से pimples हट जाएंगे इसके आलावा अगर आप पीते के पते की चाय पियेंगे तो आपके पेट से खोई ही भूख भी दोबारा वापस आ जाएगी यानि कि आपका पाचन तंदुरुस्त हो जाएगा और आपको भूख लगने लगेगी तो दोस्तों ये थी आज कि हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्तो पूनिज जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्क दोस्तों